मुख्य मंत्री भजनलाज शर्मा ने कहा कि राज्य सरकार प्रदेश को उर्जा छेतर में आत्म निर्भर मनाने के लिए संकल्पित होकर कारिय कर रही है इस लक्षे के प्राप्ति में नवी कर्णी उर्जा का एहम उयोगदान है इसलिए राज्य सरकार प्रदेश में पंप भंडारन परियोजनाओं को प्रोच साहन देने के लिए नीती लाने जा रही है बजनलाज शर्मा मुख्यमंतरी कारियाले में विभिर विकास करताओं के साथ आयोजित बैठक को संबोधित कर रहे थे उन्होंने कहा कि नवी करने उज्जा उत्पादन एवं परियावरन संदक्षन में पंप भंडारन परियोजना का महतोपूर योगदान है ऐसे परिया उज्जनाओं को प्रोच साहिट करने के लिए राज्य सरकार एक सपस्ट और ठोस नीती बनाने के लिए प्रतिवद है कि वे अपने सुझाव राज्य सरकार को प्रेशित करें जिनका उचित परिक्षन कर राज्य सरकार आगामे नीती में शामिल करेगी बैठक में राजस्थान अक्षय उर्जा निगम के प्रबंद निदेशक नत्मंदल डिडेल ने प्रस्तूतिकरन के माध्यम से पंप परियोजना का चन्हित किया है साथ ही कई विकास करता भी पंप भंडारन परियोजना से जुड़े हैं उन्होंने बताए कि वर्तमान में राजस्थान विद एंड हाईब्रीड एनरजी पॉलिसी दो हजार उन्निस एवं राजस्थान अक्षय उर्जा नीती दो हजार समंत्री के अतिरिक्त मुख्य सचीव शिखरागरवाल एवं प्रमुख सचीव आलोग गुपता सहीत विभिन विभागों के वरिष्ट अधिकारी एवं निजी विकास करियल कारी करताओं के प्रतिनीदी गण उपस्तित रहे